नमस्कार दोस्तों, एक बार पुनः हाजिर हूं मैं एक नई पाम की वीडियो के साथ आपके अपने चैनल GO vlogs पे। इस हथेली पे एक दृष्टि डालते हैं, देखिएगा हथेली की जो आभा है अपने आप में बहुत सुंदर आभा लिए हुई है। व्यक्ति के व्यक्तित्व को बताती हुई, व्यक्ति के प्रभावशाली व्यक्तित्व को निखारती हुई यहाँ पे नजर आ रही है। जीवन संघर्षमय है, वर्तमान समय में काफ़ी संघर्ष चल रहा है, लेकिन जीवन का जो आनंद है वो भरपूर मात्रा में जो है व्यक्ति उठा रहा है और यही जीवन का उद्देश्य होता है। हमेशा रो रो के मर मर के नहीं जीना चाहिए। व्यक्ति को सकारात्मक सोच से आगे बढ़ना चाहिए। परिस्थितियां आती हैं, कभी अच्छी परिस्थितियां आती हैं, कभी अच्छी नहीं आती हैं। हमेशा जो है समय आपके अनुकूल नहीं रहता है, लेकिन हथेली का जो कलर है एक सौभाग्यशालिता को, एक प्रभावशाली व्यक्तित्व को, एक सुंदर सोच के व्यक्ति को बताता हुआ यहाँ पे नजर आ रहा है। बहुत सुंदर है, बहुत अच्छा है। भले ही जीवन में खर्चीला स्वभाव ज़्यादा है, पैसा तो आता है, भरपूर आता है, लग्जरी जीवन भी जीने के शौकीन हैं और जीने की कोशिश भी करते हैं और शुक्र बहुत अच्छे रूप में यहाँ पे है, लेकिन खर्चीला स्वभाव भी है। पैसा आता तो है हाथ में, मगर हाथ में जो है टिक नहीं पाता है। ये चीज़ भी हथेली में है, बचा नहीं पाते हैं पैसों को, सही से मैनेज नहीं हो पा रहा है। लेकिन जीवन का जो जीवनचर्या है, जीवन का जो उद्देश्य है, उसकी पूर्ति के लिए निरंतर प्रयासरत भी है। अगर हम देखें इस हथेली का विश्लेषण अब करने की कोशिश करते हैं, एक एक चीज़ देखने की कोशिश करते हैं, उंगलियों से लेके अंगूठे से लेके लकीरों से लेके ग्रहों से लेके सब कुछ बताने की हम कोशिश करेंगे। उससे पहले अपने सभी दर्शकों से एक प्रार्थना करना चाहूँगा, यदि आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करने में जो है कोई कसर बाकी मत छोड़िएगा, आप लाइक कर लीजिएगा, क्योंकि ये वीडियो आपकी एक लाइक करने से उन लोगों तक पहुंच जाएगी जिनको वास्तव में इन, इस वीडियो की ज़रूरत है। दूसरी बात उन व्यूअर्स से कहना चाहूँगा जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। जब ये वीडियो चल रही है, इसके नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा होगा, आपको वो बटन दबाना है, साथ में घंटे का आइकन होगा, उसको भी दबाना है, ऑल कर लेना है। सबसे पहले महत्वपूर्ण वीडियो देखने के लिए हस्तरेखा से संबंधित, पामिस्ट्री से संबंधित आगे बढ़ते हैं। देखिएगा इनकी जो उंगली है और उसमें कनिष्ठा उंगली है, ये उंगली का बहुत महत्व होता है अपने जीवन काल में।
ये लंबवत खड़ी है, किसी उंगली की तरफ इसका झुकाव नहीं है और सूर्य की उंगली के पहले पोर तक पहुंचती हुई प्रतीत हो रही है। ये अत्यंत श्रेष्ठ मानी जाएगी। ऐसे में जातक उत्कृष्ट व्यापारी होता है या अधिकारी होता है या बहुत बड़े उच्च वर्ग का व्यक्ति होता है और इनका जीवन जैसा भी हो श्रेष्ठ और सफलतम व्यक्तित्व इनका होता है। और ऐसा जो व्यक्ति होता है ना, अपने बलबूते पर कुछ करने वाला होता है, किसी की सहायता मिले या ना मिले, लेकिन अपने बलबूते पर कुछ करता है। और ये जो गुण है ये आप में भी स्थित हैं। जब कनिष्ठिका इस तरह से लंबवत सीधी खड़ी हो तो ऐसा व्यक्ति स्वयं उद्यमी तो होता है, पराक्रमी तो होता है, कुछ ऐसा करने की फितरत में रहता है और ऐसा करने की कोशिश करता है जीवन काल में कि अच्छे कर्म करें और उस उन अच्छे कर्मों से लोग सदैव उसे याद रखें। और क्योंकि इनकी कम्युनिकेशन स्किल्स भी बहुत सुंदर होती है, अच्छी होती है। वही इसका जड़ वाला भाग देखो, ठीक है, बहुत सुंदर है, ऊपर की तरफ भी रेखाएं दौड़ रही है। सेवा भाव भी है, व्यापारिक गुण भी जो है व्यक्ति के अंदर भरपूर मात्रा में है और एक से ज़्यादा भाषाओं का ज्ञाता भी व्यक्ति यहाँ पे दिखाई दे रहा है। और मरकरी जो है आपका, बृहस्पति ये बुध जो है आपका, अच्छा खासा सुंदर रूप से उभरा है। जिस काम में हाथ डालेंगे उसमें पूरी सफलता अर्जित करने की कोशिश करते हैं और हर जगह हर तरह की जो परिस्थितियां हैं भली भांति समझते हैं। जीवन काल में योजनाबद्ध तरीके से काम करने करते हैं। तीव्र मस्तिष्क के स्वामी हैं, वाणी की शक्ति बहुत सुंदर है, कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छी है, व्यक्तित्व तो बहुत अच्छा यहाँ पे दिखाई दे रहा है। और भौतिक सुख सुविधाएं पैंसठवें वर्ष से, सिक्सटी फाइव ईयर्स से, जब पैंसठवां वर्ष आपको लगेगा, बहुत अच्छी बढ़ोतरी यहाँ पे दिखाई दे रही है। चाहे व्यापार में हो, चाहे भौतिक सुख सुविधाओं सुविधाएं हो आपके पास, चाहे आपकी पर्सनालिटी हो, यहाँ पे निखरती हुई दिख रही है। जो भी कार्य प्रारंभ करेंगे उसे पूरा अवश्य करने करेंगे। आपका हथेली में बुध पर्वत सही रूप से विकसित अवस्था में दिखाई पड़ रहा है। मनोवैज्ञानिक के क्षेत्र में माहिर होंगे, सामने वाले व्यक्ति को किस तरह से प्रभावित करना है ये आप अच्छी तरह से जानते हैं और व्यापारिक कार्यों में विशेष सफलता की प्राप्ति होती हुई यहाँ पे नजर आ रही है। समय की तलाश रहेगी और समय का पूरा पूरा उपयोग करने में भी दक्षता यहाँ पे दिखाई पड़ रही है। सुंदर रूप में जो है दक्षता यहाँ पे दिख रही है। वही हम यहाँ देखें, एक सुंदर मंगल रेखा आपकी हथेली में दिखाई पड़ रही है। दूसरों का सहयोग बहुत अच्छा मिलेगा और मिलता आ रहा होगा।
आप में अच्छी प्रतिभा और तीव्र बुद्धि होगी। सोचने और समझने की शक्ति आप में विशेष रूप से मौजूद है। और जीवन काल में अगर कोई निर्णय एक बार ले लेंगे तो उसे अंत तक निभाने का सामर्थ्य भी है। और ज़्यादातर मामलों में एक उद्देश्य लेकर आगे बढ़ते हैं और जब तक उस उद्देश्य, उस लक्ष्य की प्राप्ति नहीं हो जाती तब तक विश्राम नहीं लेते हैं। आपका जो व्यक्तित्व है ना, जो पर्सनैलिटी है ना, अभी भी बहुत प्रभावशाली है, लेकिन 65 ईयर से ये और भी अच्छी होने वाली है, बहुत सुंदर होने वाली है। वहीं आपका धन का ग्रह देखें, बृहस्पति सुंदर और पुष्ट अवस्था में विख्यात है। और आपका जो है शुक्र सुंदर और पुष्ट अवस्था में है। देखिएगा हमारे आचार्य बृहस्पति को, हाँ हमारे आचार्य शुक्र को धन का ग्रह माना गया है। अगर आपकी हथेली में शुक्र इस तरह से पुष्ट अवस्था में हो तो निश्चित ही भौतिक सुख सुविधाएँ अच्छी मिलती है, लग्जरी लाइफ मिलती है। और इस तरह से जो है बृहस्पति पुष्ट हो तो निश्चित रूप से धन मिलता है। ये व्यक्ति किसी के आगे हाथ नहीं फैलाते हैं, कैसी भी परिस्थिति आ जाए। और इन दोनों को कॉम्बिनेशन से तो भौतिक सुख सुविधाएँ भी मिलती हैं और धन भी अच्छा खासा मिलता है। और बृहस्पति इस तरह से श्रेष्ठ अवस्था में हो, सुंदर अवस्था में हो, पुष्ट अवस्था में हो तो व्यक्ति मान सम्मान और प्रतिष्ठा पाता है, स्वयं उन्नति करता है। और जो इन व्यक्तियों से जुड़ेंगे या जुड़ते हैं उनकी भी ये उन्नति करने में सहायता प्रदान करते हैं, सहयोगी होते हैं, लेकिन थोड़ा ईगो प्रॉब्लम रहेगी। वैसे विद्वान है, न्यायप्रिय है, अपनी बातों का निर्वहन करने वाले हैं, परोपकार की भावना है और धार्मिक भावनाएँ भी अच्छी खासी मात्रा में यहाँ पे देखने को मिल रही है। और आचार्य बृहस्पति इस तरह से पुष्टतम और सुंदर अवस्था में हो तो व्यक्ति विद्वान और ज्ञानी होता है। यहाँ पे अपार मान सम्मान मिलता हुआ दिखाई पड़ रहा है, जीवन में अच्छा खासा सम्मान मिलता हुआ दिखाई पड़ रहा है। चाहे सड़क के किनारे से हो, महलों की ऊंचाई तक हो, हर जगह आपको सम्मान मिलेगा। बृहस्पति अगर इस तरह से पुष्टतम अवस्था में हो तो जीवन में समस्याएँ तो आती है, लेकिन व्यक्ति समस्याओं से बच जाता है। और शुक्र ग्रह इस तरह से पुष्टतम और सुंदर अवस्था में हो, तेज तेज लिए हुए हो तो व्यक्ति भी तेजस्वी होता है। आप तेजस्वी होंगे, चेहरा भी आपका बहुत सुंदर होगा, सुंदरता आकर्षण आपके अंदर विद्यमान होगा और हर परिस्थिति को हँसते हँसते झेलने की क्षमता भी आपके अंदर दिखाई पड़ रही है। इस तरह से पुष्ट और श्रेष्ठ अवस्था में है, नई चीज़ों के प्रति रुझान रहने वाला है। परिवार का भी अच्छा खासा साथ आपको मिलेगा।
और रेडीमेड कपड़ों का व्यापार है, ब्यूटी इंडस्ट्री है, विज्ञापन का क्षेत्र है। इस क्षेत्र में अगर होंगे तो कामयाबी बहुत अच्छी यहाँ पे मिलती हुई दिखाई दे रही है, या अभिनय के क्षेत्र में। दूसरा, आपका अंगूठा पीछे की तरफ मुड़ा हुआ है, लचीला है, परिस्थिति के अनुसार ढलने वाला व्यक्तित्व है। इच्छा शक्ति बहुत सुंदर है, तर्क शक्ति गजब की यहाँ पे दिख रही है और मांसल भी है। अपने हितों की रक्षा करने भी ऐसे व्यक्ति माहिर होता है और कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत सुंदर यहाँ पे दिखाई पड़ रहा है, बहुत अच्छा दिखाई पड़ रहा है। और दोनों पोरों के बीच में एक सुंदर आकृति बनती हुई दिख रही है। अपने कमाए हुए पैसों से अपना घर का सुख निश्चित तौर पे प्राप्त होगा, या किसी कारणवश नहीं हो सका तो पैतृक संपत्ति या पुश्तैनी घर मिलेगा, या किसी के सहयोग से घर का सुख जो है प्राप्त होगा, इस ओर इशारा करता हुआ दिखाई दे रहा है। जीवन की रेखा इस तरह से पीछे की ओर आ रही है। ये धनुषाकार नहीं है, ऐसा नहीं है कि अरबों खरबों में संपत्ति होगी, अरबों खरबों में जो है पैसा होगा, नहीं, लेकिन अच्छा खासा होगा। और आने वाले पैंसठवें वर्ष से अपने बिजनेस में बहुत बड़ी तरक्की होगी। अरबों खरबों नहीं होगा लेकिन अच्छा खासा होगा। और मान लीजिएगा परिवार के प्रति समर्पण की भावना दिखाई दे रही है। और यहाँ पे मस्तिष्क रेखा तीव्र बुद्धि का प्रतीक, मस्तिष्क बहुत अच्छा है, कल्पना शक्ति भी बहुत सुंदर है। किसी न किसी आर्ट में, किसी न किसी कला में मन डूबा रहेगा। संगीत के प्रति भी रुझान रह सकता है और लंबी और हवाई यात्रा का जीवन काल में मौका मिलता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। और वहाँ एक चीज देखने को मिल रही है, यहाँ पे एक रेखा यहाँ से जाती हुई बुद्ध की ओर दिखाई दे रही है, अभी पूरी नहीं पहुंची, लेकिन ये रेखा निश्चित बता रही है पैंसठवें वर्ष से, चौसठ से लेके पैंसठ छियासठ, इन तीन वर्षों के अंदर अंदर आपका जो व्यापार होगा ना, उसमें अचानक बहुत बड़ा लाभ की ओर आप जा रहे हो। अच्छा खासा जो है साम्राज्य यहाँ पे स्थापित होता हुआ दिखाई दे रहा है। और दूसरा ये चीज कहूँगा, थोड़ा संभल के भी रहना, आघात भी हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे राहु की रेखाएं भी बुध की ओर लगातार जा रही है। किन्हीं दो स्रोतों से, तीन स्रोतों से व्यक्ति को जो है लाभ की प्राप्ति होगी। और ये रेखाएं अभी कट कट की जा रही है, ये नहीं कि जीवन रेखा है इसमें बताऊं कि इस उम्र में, इस उम्र में नहीं। पैंसठवें वर्ष में ये रेखा जा रही है व्यापार की ओर, ये रेखा जो है उसमें उन्नति करने जा रही है।
उस टाइम जो है राहु जो है उन्नत स्थिति में आता हुआ दिखाई दे रहा है और एक रेखा इस तरह से, ये रेखाएँ जब पुष्टतम स्थिति में आएगी तो निश्चित ही मान सम्मान प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी और पैंसठवें साल में जो है निश्चित तौर पे व्यापार में बहुत बड़ी लाभ की ओर ये दिखाई दे रहा है। और वर्तमान समय में देखें, देखिएगा हथेली में जहां तहां बहुत सारी रेखाएं हैं, एक दूसरे से कटकटाव की स्थिति में है। वर्तमान समय में संघर्ष का सामना व्यक्ति को करना पड़ रहा है। बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम के बाद भी अभाव की स्थिति है। उस रूप में आपकी मेहनत का, आपका परिश्रम का पूरा श्रेय, पूरा क्रेडिट मिलता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है। और यहाँ पे देखें तो भाग्य रेखा को भी कई रेखाएं काटती हुई नजर आ रही है। ऐसे में करियर के मामले में हो, आर्थिक मामले में हो, संघर्ष का सामना करना पड़ता है और कभी-कभी कर्जा की स्थिति भी व्यक्ति के अंदर आ जाती है। वही शनि बकरी रूप में है, तो शनि जब भी बकरी रूप में होता है तो खुशियों में कमी देता है। यदि व्यक्ति नौकरी कर रहा हो तो नौकरी करने में, नौकरी पाने में और नौकरी बदलने में समस्याओं का सामना करना पड़ता है और रोजगार की दृष्टि से व्यक्ति को थोड़ा परेशान होना पड़ता है जब भी शनि बकरी स्थिति में आता है। लेकिन सूर्य में जो है एक सुंदर मछली बनती हुई दिखाई दे रही है। ये व्यक्ति को क्रिएटिव बना रही है और अपने क्षेत्र में निश्चित ही व्यक्ति जो है प्रसिद्धि प्राप्त करेगा, इस और इशारा करती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है। लेकिन पैंसठवें वर्ष से ज़्यादा अच्छे योग बनते हुए यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं और एक यहाँ पे सुंदर वर्ग का चिन्ह बनता हुआ दिखाई दे रहा है। ये शनि का प्रभाव पड़ रहा है इस वर्ग पे, तो ये व्यक्ति की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। ऐसे व्यक्ति बार बार मौत के मुंह में भी जा कर के आश्चर्यजनक रूप से बच के निकल जाता है। वही एक वर्ग का निशान, दो वर्ग का निशान, सूर्य पर्वत पे मछली और वर्ग का निशान दिखाई पड़ रहा है। व्यापार के क्षेत्र में उन्नति दिखा रहा है, अपने क्षेत्र में जो है प्रसिद्धि मिलेगी और व्यापार जो है एक शहर में नहीं कई शहरों में जो है व्यक्ति का हो जाएगा, इस और इशारा आपका कर रहा है। लेकिन वर्तमान में चाहे व्यापार कितना भी फला फूला हो, चाहे बहुत बड़े अधिकारी हो, तो भी जो है हर चीज़ के मामले में संघर्ष ही यहाँ पे नजर आ रहा है और आपकी मेहनत का, आपका परिश्रम का पूरा फल आपको मिलता हुआ वर्तमान में नहीं दिखाई दे रहा है। लेकिन हथेली आपकी बहुत अच्छी है, बहुत सुंदर है। अगर इसको कहें एक रूप में तो आने वाले समय में ये आपको बहुत अच्छा जो है यश की प्राप्ति करवाएगा, क्योंकि आपकी जो रिंग फिंगर है वो भी अच्छी खासी लंबी है और तर्जनी उंगली से जो है बड़ी दिखाई पड़ रही है। ऐसा व्यक्ति हिम्मती स्वभाव का होता है। यश पाने की इच्छा व्यक्ति के मन में रहता है, यश की व्यक्ति प्राप्त करता है और कहीं ना कहीं सरकार द्वारा लाभ भी ऐसे व्यक्तियों को प्राप्त होता है। हृदय रेखा पे बृहस्पति का यहाँ पे प्रभाव पड़ता हुआ नजर आ रहा है और जब बृहस्पति का यहाँ पे प्रभाव पड़ता है तो व्यक्ति दृढ़ निश्चयी होता है, आदर्शवादी जीवन व्यतीत करता है। वहीं अगर आपका सूर्य रेखा देखें, सूर्य रेखा जो है भाग्य रेखा से चलती हुई नजर आ रही है। जब भी सूर्य रेखा भाग्य रेखा से उद्गम होती है तो भाग्य की रेखा के गुणों में वृद्धि करती है, भाग्य रेखा के शक्ति में बढ़ोतरी करती है और जैसी जैसी ये स्पष्ट होती जाएगी, साफ सुथरी होती जाएगी, आपकी उन्नति का क्षेत्र, आपके डेवलपमेंट का क्षेत्र उतना ही विस्तृत और उन्नति उतनी ही बड़ी हो जत, होती जाएगी और अपने क्षेत्र में प्रसिद्धि निश्चित तौर पे जो है आपको मिलेगी। और इस तरह से जो है भाग्य रेखा चंद्रमा से जब निकलती है और अपने स्व स्थान पे पूरा पहुंचती है तो व्यक्ति को वाहन का और मकान का सुख अपने जीवन काल में निश्चित ही मिलता है और आपका जो है पैंसठवें वर्ष में वाहन का सुख भी मिलेगा और निश्चित तौर तौर पे मकान का सुख भी मिलेगा और जो व्यापार है उसमें जो है पैंसठवें वर्ष से अच्छी खासी वृद्धि होती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है। लेकिन वर्तमान में थोड़ा सा मानसिक परेशानी है, थोड़ा सा जो है शारीरिक मेहनत, शारीरिक संघर्ष ज़्यादा दिखाई दे रहा है। मैं इनका बहुत सुंदर उपाय आपको भेजूंगा, आप करने की कोशिश करिएगा, बहुत सुंदर आपको रहने वाला है। इस वीडियो में बस इतना ही, एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।